भारतीय बाजारों में जमकर बिकवाली देखने को मिली। सवाल अब ये कि कहाँ से बाउंस करेगा NIFTY, कहाँ सपोर्ट लेगा या फिर ये बिकवाली और गहराएगी, इस चीज़ का जवाब खोजेंगे। डेटा में हम लोग फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे क्या NIFTY ऊपर की तरफ बाउंस करेगा या फिर और बिकवाली करेगा। तो इसके लिए चलते हैं ऑप्शन चेन के ऊपर, लेवल्स को फाइंड करते हैं। NIFTY का ऑप्शन चेन पे ये 22,500 का लेवल अब माउंट एवरेस्ट जैसा दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि इस जगह पे थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट अभी फिलहाल खड़े हैं। इसके बाद ये लेवल भी देखिए two lakh fourteen thousand lots का ओपन इंटरेस्ट और one lakh forty nine thousand lots का ओपन इंटरेस्ट एडिशन आपको दिखेगा, स्ट्राइक है 22,400। तो ये दो लेवल अब काफ़ी इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस का काम करेंगे NIFTY के ऊपर। NIFTY के ऊपर जो अगला सपोर्ट दिखाई पड़ता है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, वो आपका two lakh seventy one thousand lots का ओपन इंटरेस्ट आपको खड़ा दिखेगा, स्ट्राइक है 22,000 का। और एक और सपोर्ट आपको इस जगह भी मिल सकता है, एक लाख चौदह हजार लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट आपको खड़ा दिखेगा, 22,000 का स्ट्राइक है। अगर ये 22,000 को ब्रेक करता है तो नीचे जो अगला सपोर्ट NIFTY का दिख रहा है वो 21,800 का है। तो अभी फिलहाल जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट है 22,000 और 22,200 का इम्पोर्टेंट सपोर्ट दिखाई पड़ता है NIFTY के ऊपर। फिलहाल का रेंज जो NIFTY का दिखाई देता है 22,000 से लेकर 22,500 का रेंज दिखाई पड़ता है और मेक और ब्रेक लेवल आपका 22,300 का है, जहां one lakh sixty four thousand lots का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड में, एडिशन one lakh forty thousand lots का और स्ट्राइक आपका 22,300। दूसरी तरफ देखें तो one lakh sixty two thousand lots का ओपन इंटरेस्ट खड़ा पुट साइड में और एडिशन करीब 32,000 लॉट्स का। तो यह मेक और ब्रेक लेवल है। अगर NIFTY इसके ऊपर इसके ऊपर रहा तो 22,400 और 22,450, बाईस हज़ार चार पाँच सौ के लेवल हमें देखने को मिलेंगे। लेकिन किसी कारणवश 22,300 के नीचे अगर गया तो 22,200 के लेवल, 22,100 और 22,000 के लेवल तक नीचे जा सकता है। 22,300 के ऊपर अगर टिकना शुरू करेगा तो यहाँ से हमें थोड़ा सा साउथ कवरिंग का सहारा मिलेगा और ऊपर की तरफ मूव कर सकता है NIFTY. लेकिन अगर इसके नीचे नीचे टिकेगा तो यहाँ जो भी तेजी करने वाले लोग हैं अपने पोजीशन को हल्के करेंगे और फिर नीचे की तरफ लेके जाएंगे। ऑप्शन सेंटीमेंट में आपको दिखेगा यहाँ से जिन्होंने शॉर्ट कर रखा था जबरदस्त कवरिंग देखने को मिला, पैनिक में उन्होंने अपने पोजीशन को हल्का किया है, जिससे यह जो बिकवाली थी और गहरा गई। अगर आप चेंज पे देखेंगे तो आपको कॉल राइटर्स जबरदस्त मिलेंगे, कॉल राइटिंग जबरदस्त करके रखा है और यहाँ पे पुट बायर्स भी आपको दिखाई पड़ेंगे।
फ्यूचर OI buildup NIFTY का देखेंगे तो लॉन्ग अनवाइंडिंग आज देखने को मिला है और पिछले पाँच दिनों को कंबाइन करके अगर देखेंगे, मीडियम टर्म का व्यू देखेंगे तो उस पर शॉर्ट बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ रहा है। मतलब NIFTY के ऊपर थोड़ी तो कमजोरी देखने को मिल रही है। पीसीआर की बात करेंगे तो पीसीआर 0.56 के लेवल पे है। यह ऐसा लेवल पे है जो बता रहा है कि कल शायद NIFTY के ऊपर गैप अप हो सकता है। अगर मार्केट गैप अप नहीं हुआ, नीचे खुला, तो नीचे के लेवल से NIFTY के ऊपर खरीदारी आ सकती है। इस लेवल पे है बाईस हज़ार चार सौ पे मैक्स पेन है, वो अभी थोड़ा सा पॉजिटिव सेंटिमेंट इंडिकेट कर रहा है। OI buildup पे देखेंगे तो आपको साउथ कवरिंग में दिखाई पड़ेगी, जिसके कारण यह बिकवाली और गहराई थोड़ा सा पुट बायर्स भी आपको दिखेंगे इन सब लेवल्स के ऊपर। और आपको इधर मिलेगा कॉल राइटर, जबरदस्त कॉल राइटिंग आपको देखने को मिल रहा है। कॉल बाइंग देखेंगे तो काफ़ी ओटीएम में कॉल बाइंग होते हुए दिखाई पड़ रहा है। ओवरऑल जो डेटा बता रहे हैं NIFTY के ऊपर, OI buildup बता रहा है कि थोड़ा से नेगेटिव तो दिखाई पड़ रहा है NIFTY, लेकिन पीसीआर बता रहा है अगर नीचे खुला तो वहां से बाइंग आ सकती है या फिर NIFTY गैप अप हो सकता है। इन सब के बीच एक डेटा खेल कर रहा है, वह है आपका India vix का डेटा। इस पे जबरदस्त सर्ज देखने को मिल रहा है, जिसके कारण मार्केट में इतनी वोलेटिलिटी देखने को मिल रही है। तो इसको भी आप अपने ध्यान पे रखिए और एक वीडियो आई बटन में मिलेगा जो India vix कैसे और क्या इंपॉर्टेंस है बताएगा, उसे जरूर देख लीजिएगा। कमेंट करके बताइए कि यह एनालिसिस कैसा लगा और वीडियो लाइक करके हमारी टीम को अप्रिसिएट करिए और चैनल में सब्सक्राइब कर लीजिए।